नमस्कार, इस वीडियो पर क्लिक करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज हम बनाने वाले हैं बैक नेक का डिज़ाइन, जिसके लिए हमने अपने शोल्डर को रखा है सिक्स इंच, आर्म होल को रखा है सिक्स पॉइंट फाइव इंच, ब्लाउज़ के लिए लेंथ रखी है फिफ्टीन एंड हाफ। आप इसको कुर्ती के लिए भी ईजिली बना सकते हैं। प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। नेक की कटिंग के लिए दोस्तों हमने लिया है फ्यूज़ पेपर, आप पेस्टिंग का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। गले की चौड़ाई रखी है थ्री इंच और गले की लंबाई आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। हम रख रहे हैं एट पॉइंट फाइव इंच। इस तरह से यहाँ पर लाइन ड्रॉ कर दीजिए और ऊपर से यहाँ भी सीधी एक लाइन ड्रॉ कर दीजिए। कॉर्नर से मार्क कर लीजिए वन इंच पर गोलाई डालने के लिए और इस तरह से बहुत ही ईजिली आप राउंड नेक की कटिंग कर सकते हैं। अब एक्स्ट्रा लेंगे वन इंच कटिंग के लिए। दोस्तों आपको हर वीडियो में पूरी डिटेल के साथ बताया जाता है, फिर भी कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। सिलाई से रिलेटेड कोई भी डाउट आप हमसे पूछ सकते हैं। इस तरह से यहाँ पर भी शेप डाल देंगे और बाहर से और अंदर से इसको अच्छे से कट कर देंगे। दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे डिज़ाइंस आपको मिलेंगे, स्लीव डिज़ाइन, neck design और बहुत सारे ड्रेसेस के ट्यूटोरियल भी। इसलिए अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। ये देखिए नेक की कटिंग हमारी हो चुकी है। अब इस नेक को एक फैब्रिक के ऊपर आपको रखना है और अगर पेस्टिंग का यूज़ किया है तो इसको अच्छे से आयरन की मदद से यहाँ पर पेस्ट कर लीजिए। पेस्ट करने के बाद इसको हम कटिंग करेंगे और इसको आगे इसको तैयार करेंगे। प्रेस करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं ये ईजिली पेस्ट हो गया है। बाहर से हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए इसको कट कर लीजिए। कट करने के बाद जो साइड से इनको फोल्ड करके यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। बहुत ही अच्छी फिनिशिंग के साथ हम इस नेक को रेडी करने वाले हैं, तो छोटे छोटे स्टेप्स का आप ज़रूर ध्यान रखें। इस तरह से हम टोटल को फोल्ड कर लिया है इसको। और अब सेंटर के लिए क्या करना है हमें, ताकि गला हमारा सेंटर में आए, तो उसके लिए सबसे पहले आपने जो भी कुर्ती या ब्लाउज़ का पीस लिया है इसके बीचों बीच कट लगाएं और इस तरह से नाखून की मदद से प्रेस कर लीजिए। देखिए मार्किंग इस तरह से अब यहाँ पर आप मार्किंग कर सकते हैं ईजिली सेंटर के लिए। अब बात करते हैं नेक के लिए, तो नेक के लिए भी सेम चीज़ फॉलो करना है। इस तरह से फोल्ड कीजिए और ऊपर आप सेंटर के लिए मार्किंग कर दीजिए और यहाँ से आप इस तरह से कट भी लगा सकते हैं। अब ये दोनों कट को आपस में मिलाइए और यहाँ सबसे पहले सिलाई लगाइए यहाँ पर। ये सिलाई लगाने के बाद हमारा जो गला है वो आसानी से आपके ब्लाउज़ या कुर्ती पीस के साथ अटैच हो जाएगा। अब आप शेप वाली सिलाई बहुत ही ईजिली लगा सकते हैं। बहुत ही अच्छी फिनिशिंग के साथ ये तैयार होगा और बिल्कुल सेंटर में ये बनकर रेडी होगा। एक बात का ध्यान ज़रूर रखें, जो सिलाई आपकी है वो पेस्टिंग के ऊपर से आए या फिर फैब्रिक के ऊपर से आए, कभी पेस्टिंग या फैब्रिक के ऊपर से ना आए, इससे आपकी फिनिशिंग ख़राब हो जाएगी। अंदर से कट कर लिया है, छोटे छोटे कट डालना बिल्कुल भी ना भूलें, इसी से आपकी शेप बहुत ही अच्छे से निकल कर आती है। अब इसको इस तरह से फोल्ड कर लीजिए।
किनारे से सिलाई लगानी है। फोल्ड करने के बाद एक बार अच्छे से आप प्रेस लगा सकते हैं। उसके बाद इसकी हमें किनारे के साथ साथ सिलाई लगा देनी है। इससे आपकी बहुत ही अच्छी फिनिशिंग दिखेगी। उम्मीद करते दोस्तों इस तरह के बहुत ही सिंपल डिज़ाइन आपके लिए लेकर आते हैं, जो कोई भी बिगनर्स है वो भी इजीली बना सकते हैं और बनाने के बाद बहुत ही सुंदर ये लगते हैं। अब इसमें हमें डिज़ाइन लगाना है तो डिज़ाइन के लिए हमें एक अलग कपड़ा लिया है, अलग कलर के साथ लिया है। ये हमने इसके साथ मैचिंग में लिया है। डिज़ाइन बनाने के लिए दोस्तों आपको इस फैब्रिक को साइड से इस तरह से फोल्ड करना है और यहाँ पर करीबन आधा इंच का मार्जिन रखते हुए साइड में इस तरह से सिलाई लगा देंगे। सेम वैसे ही जैसे हम पाइपिंग बनाते हैं उस टाइम लगाते हैं। अब इसको साइड से कट कर लीजिए। बहुत ज़्यादा मार्जिन ना छोड़े साइड में कट करते टाइम। ये देखिए, अब इसको हमें बाहर की तरफ निकालना है तो सुई धागे की मदद से इस तरह से एक पोर्शन उठाइए इसका और यहाँ पर एक नोट लगा दीजिए इस तरह से। अब नीडल का पिछले वाला हिस्सा इसमें डालिए। बिल्कुल सेम मेथड है जैसे हम पाइपिंग बनाते हैं उसी तरह से इसको बनाना है और ये काफ़ी मोटा है तो बहुत ही ईजिली ये निकल करके आ जाएगा। ये देखिए, अब इसको आप धीरे धीरे खींचते जाइए बिल्कुल हल्के से और ये हमारा बहुत ही आसानी से बाहर की तरफ निकल करके आ जाएगा। ये देखिए, अब इसके ऊपर अच्छे से प्रेस लगाइए। छोटे छोटे पीसेस में इसको कट करेंगे ताकि हम डिज़ाइन बना सकें, जिसके लिए पीस रखेंगे हम 2.5 यानी कि ढाई इंच की लंबाई वाले छोटे छोटे पीसेस में आपको इसको कट कर लेना है। करीबन 20 से 25 आपको ये चाहिए होंगे ये डिज़ाइन बनाने के लिए। तो पहले ही दो या तीन डोरी अपनी बना करके रख लें और इस तरह से ये तैयार है हमारे डिज़ाइन के लिए। अब इसको आपको इस तरह से एक साइड से फोल्ड करना है, फिर दूसरी वाली साइड से भी फोल्ड कर दें। देखिए इस तरह का डिज़ाइन का हम इस्तेमाल करेंगे जो कि बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी है। ये देखिए, अब इसको आपको यहाँ पर रख देना है अपने गले के अंदर। ये देखिए, और इसके ऊपर से सिलाई लगा देनी है। ध्यान रखें दोस्तों, जो डिज़ाइन है बाहर की तरफ सभी में लगभग इसकी लंबाई है वो इक्वल होनी चाहिए, कहीं पर छोटा या बड़ा नहीं होना चाहिए, तभी आपका सुंदर लगेगा। इस तरह से बिल्कुल सटा करके दूसरा लगाया है हमने। ऊपर से आधा इंच छोड़ दिया था क्योंकि हमारे शोल्डर में जाने वाला था आधा इंच, तो वो छोड़ करके तब अपने डिज़ाइन को शुरू कीजिए।
एक एक करके पूरे नेक में हम इनको बना लेंगे और बनाने के बाद आप देख सकते हो कितना प्यारा डिज़ाइन लग रहा है ये। बहुत ही अच्छी फिनिशिंग के साथ बनकर तैयार होगा। अब इसको और भी ज़्यादा खूबसूरत बनाने के लिए हम इन बीड्स का इस्तेमाल करने वाले हैं। ये बीड्स हम एक एक करके यहाँ पर सभी डिज़ाइंस में लगाएंगे। सुई धागे की मदद से सबसे पहले नीचे से धागा निकाल कर लाएंगे और यहाँ पर एक बीड लगा देंगे। ये देखिए इस तरह से ये जो लूप्स हमने बनाए थे यहीं पर ये फिक्स हो जाएंगे। ये देखिए अब धागे को काटे बिना अगले वाले पर चले जाएंगे और इसको भी लगा देंगे। यहाँ पर ये फिक्स कर दीजिए अच्छे से। देखिए अब इस पूरे नेक में आप इन सभी बीड्स को एक एक करके लगा लेना। थोड़ा मेहनत है तो इसलिए देखिए हमने तैयार कर लिया है। बहुत ही प्यारा ये बनकर तैयार हुआ, आप देख सकते हो। बहुत ही हैवी वर्क बहुत सारे लोग पसंद नहीं करते हैं। ब्लाउज़ बना रहे हैं तो इस तरह से नीचे से फोल्ड कर लेना है हमें और सिलाई लगा देनी है। इस तरह के हल्की डिज़ाइन हर कोई पसंद करता है और ये आप डेली वेयर हो या बाहर के लिए, दोनों के लिए बहुत ही आसानी से बना सकते हो। मेन बात होती है हमारे फिनिशिंग के साथ काम करना, तो इस तरह के डिज़ाइंस आप ज़रूर ट्राई करें अगर आपने अभी तक ट्राई नहीं किए हैं। बहुत ही सुंदर लगेंगे। और इसके साथ ही मैचिंग की हमने छोटे छोटे टेसल्स बनाए हैं, सिंपल टेसल्स बनाए हैं। इन टेसल्स को आपको अपने नेक पे यहाँ पर लगा देना है। ऊपर से करीबन दो इंच छोड़ते हुए हम इनको यहाँ पर फिक्स कर देते हैं। दोनों ही साइड इनको लगा लेना है। ये दूसरे वाला टेसल है, इसको भी यहीं पर लगा सकते हैं। आप चाहे तो इनको सुई धागे की मदद से लगाना चाहें तो सुई धागे की मदद से भी लगा सकते हैं। इसी के साथ हमारा डिज़ाइन बनकर तैयार हो गया है। ब्लाउज़ पीस के साथ ये डिज़ाइन ज़्यादा अच्छे लगते हैं। ये देखिए नोट लगाने के बाद आप देख सकते हो कितना खूबसूरत लग रहा है डिज़ाइन। उम्मीद करते दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए। मिलते हैं आपके साथ नई वीडियो में नए कंटेंट के साथ। इस वीडियो को आप कितने स्टार देना चाहेंगे, one two three four five, comment में ज़रूर बताएं।